Photo editing का सबसे आसान तरीका आज बताने वाले हैं हम। तो चलिए अपने फ़ोटो को सबसे पहले शेयर कर लेंगे स्नैपसीड एप्लीकेशन में। इस फ़ोटो को शेयर कर लेते हैं स्नैपसीड एप्लीकेशन में। स्नैपसीड एप्लीकेशन में आने के बाद डायरेक्ट यहाँ से सिर्फ दो मिनट में अपना photo edit कर सकते हैं। यहाँ से सिलेक्टिव पर आएंगे और जहाँ जहाँ ब्लैक है यहाँ से इसको ब्राइटनेस को बढ़ा लेंगे। यहाँ से ब्राइटनेस को बढ़ा लेंगे, उसके बाद ब्राइटनेस को बढ़ा लेते हैं यहाँ से जहाँ जहाँ ब्लैक है। उसके बाद डाउन कर लेंगे। अब इसे यहाँ पर टूल्स वाले ऑप्शन पर आकर यहाँ पर ट्विन इमेज पर आकर और चार नंबर वाले ऑप्शन को यहाँ से बढ़ा लेंगे। उसके बाद डन कर लेंगे। उसके बाद शेयर कर लेते हैं Lightroom एप्लीकेशन में। Lightroom एप्लीकेशन में आने के बाद इस फोटो को ले लेंगे और सिर्फ दो मिनट में फ़ोटो को एडिट कर सकते हैं। यहाँ से डायरेक्ट लाइट वाले ऑप्शन पर आएंगे, एक्सपोजर को बढ़ाकर हाई लाइट को कम कर लेंगे, शेडो को बढ़ा लेंगे, वाइट को कम करके ब्लैंक को कम कर लेंगे। उसके बाद कलर वाले ऑप्शन पर मिक्स टूल पर जाने के बाद यहाँ से डायरेक्ट ऑरेंज वाले कलर पर आएंगे और देखना है मेरे फेस कैसे वाइट हो जाएगा। यहाँ से इसको कम कर लेते हैं और सेचुरेशन को कम करके लगभग चालीस रखेंगे। उसके बाद लेमनेस को बढ़ा लेते हैं। यहाँ से देख सकते हैं कि कितना अच्छा फेस हो गया है। उसके बाद कलर वाले यहाँ पर येलो वाले ऑप्शन पर आएंगे, इसका येलो कलर का बैकग्राउंड कर लेते हैं, इसे बढ़ा लेते हैं। उसके बाद लेमनेस को बढ़ा लेंगे, यहाँ से कम कर लेंगे और ग्रीन वाले ऑप्शन पर आने के बाद यहाँ से कम कर लेंगे ह्यू को। ह्यू को कम करने के बाद लेमनेस को पूरा फुल कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से रेड वाले ऑप्शन पर आएंगे, रेड वाले कलर पर आने के बाद इसको ह्यू को कम कर लेंगे और लेमनेस को बढ़ा लेंगे। उसके बाद डायरेक्टली यहाँ से शेयर कर लेंगे अपने फ़ोटो को ऑटोडेस्क एप्लीकेशन में। यह photo editing का सबसे बेस्ट ट्रिक है, किसी भी फ़ोटो पर अप्लाई कर सकते हैं आप। यहाँ से इस ब्रश को चूज कर लेंगे और साइज़ देख सकते हैं, यहाँ पर साइज़ को रख लेंगे। उसके बाद फॉलो सेंसर्स को रख लेंगे एट और यहाँ से चलिए स्मूथ करते हैं अपने फ़ोटो को। ये mobile का फ़ोटो है, कोई डीएसएलआर का नहीं है। तो देख सकते हैं आप कितना अच्छा इसको एडिट करके हम दिखलाएंगे। चलिए यहाँ से फ़ोटो वीडियो को फास्ट कर लेते हैं। तो देख सकते हैं अब हमारा फ़ोटो स्मूथ हो गया है और बैकग्राउंड को ब्लर करेंगे तो इसे शेयर कर लेते हैं टूलविज एप्लीकेशन में।
टूलविज एप्लीकेशन में आने के बाद यहाँ पर इफेक्ट वाले ऑप्शन पर आएंगे और सॉफ्ट पर क्लिक करके यहाँ से दो तीन यहाँ पर हम रख लेते हैं, तीन अपने बैकग्राउंड का साइज तीन ज़्यादा हो जा रहा है, दो रख रहे हैं। उसके बाद मैक वाले ऑप्शन पर आने के बाद इसके इरेजर यहाँ से कर दे रहे हैं, फेस पर ओनली इरेजर कर दे रहे हैं। फेस और यहाँ से अपने कपड़ा पर इरेजर कर दे रहे हैं और हेयर पर वैसे ही रहने दें। और आप देख सकते हैं लोग कि मेरा मोबाइल का फ़ोटो कैसे डीएसएलआर जैसा एडिट हो गया है। तो चलिए इसे सेव कर लेते हैं यहाँ से गैलरी में।